आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल gk classes 1972 और इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं Vidya Sambal Yojana guest faculty से जुड़ी हुई लेटेस्ट अपडेट। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये आप देखिए, Vidya sambal Yojana अतिथि सहायक आचार्य राजसेस सोसाइटी महाविद्यालय संगठन जयपुर के द्वारा ये 16 जनवरी 2024 को श्रीमान अखिल अरोरा प्रमुख वित्त सचिव शासन सचिवालय जयपुर को जो है ये पत्र लिखा गया है। ठीक है, उनको ये पत्र दिया गया है और ये मांग की गई है कि राजसेस महाविद्यालयों में Vidya sambal Yojana के तहत जो Guest faculty कार्यरत है, चूंकि उनका कार्यकाल समाप्त होने जा रहा है, समाप्त होने वाला है, तो उस कार्यकाल को आगे बढ़ाया जाना चाहिए। आपको पता ही है, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, आयुक्तालय के द्वारा 12 अगस्त 2023 को आदेश जारी किया था और उसके अंदर साफ-साफ ये कहा गया था कि राजसेस महाविद्यालयों में Vidya sambal Yojana के तहत जो Guest faculty आमंत्रित की जाएगी उनको अधिकतम 24 सप्ताह है या 28 फरवरी 2024, दोनों में से जो भी अवधि पहले होगी तब पद से हटा दिया जाएगा। ये आयुक्तालय के द्वारा पहले ही स्पष्ट कर दिया गया था, 24 सप्ताह या 28 फरवरी जो भी पहले होगी पद से हटा दिया जाएगा। तो जैसे जैसे 28 फरवरी नज़दीक आ रही है वैसे वैसे राजसेस महाविद्यालयों में Vidya sambal Yojana के तहत कार्यरत Guest faculty के माथे पर चिंता की लकीरें जो है वो गहरी होती जा रही हैं। उनको ये डर सता रहा है कि 28 फरवरी के बाद में हमें पद से हटा दिया जाएगा। तो उसी के लिए Vidya sambal के जो सहायक आचार्य हैं वो भागदौड़ कर रहे हैं, मंत्रियों से मिल रहे हैं, उनको ज्ञापन दे रहे हैं और ये मांग कर रहे हैं कि उनको सोसाइटी महाविद्यालयों में Vidya sambal Yojana के तहत 28 फरवरी को पदमुक्त नहीं किया जाए और उसके पश्चात भी उनको रखा जाए। अब इसके पक्ष में उनका तर्क क्या है वो आप देखिए। सबसे पहले आप देखिए विषय इसमें क्या दिया है, Vidya sambal Yojana के अंतर्गत राजसेस सोसाइटी कॉलेजों में नियुक्त सहायक आचार्यों का शैक्षणिक सत्र 2023-24 व नई शिक्षा नीति 2020 के अनुसार अवधि बढ़ाने के बाबत। ठीक है, तो इसमें क्या कहा इन्होंने, उपर्युक्त विषयांतर्गत निवेदन है कि नवीन 310 राजसेस सोसाइटी व 100 क्रमोन्नत कॉलेजों में लगभग 900 सहायक आचार्य सन 2021 से नियमित रूप से सेवाएं दे रहे हैं, परंतु सत्र 2023-24 में कॉलेज आयुक्तालय द्वारा दिनांक 12 अगस्त 2023 को आदेश जारी कर 28 फरवरी 2024 अंतिम शैक्षणिक कार्य दिवस माना है।
किंतु नई शिक्षा नीति 2020 के अनुसार सेमेस्टर परीक्षा प्रणाली लागू होने से वर्ष में दो बार विद्यार्थियों की परीक्षा होगी। अभी प्रथम सेमेस्टर की परीक्षा फरवरी माह तक संपूर्ण होगी व द्वितीय सेमेस्टर का संपूर्ण पाठ्यक्रम बाकी है, जबकि आयुक्तालय द्वारा 28 फरवरी 2024 का आदेश निकालकर हमारे रोजगार व विद्यार्थियों के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। अतः श्रीमान आपसे निवेदन है कि हमारे अध्यापन की अवधि द्वितीय सेमेस्टर के अनुसार संपूर्ण शैक्षणिक अवधि तेईस चौबीस तक बढ़ाने की अनुशंसा करें। तो ये जो है लेटर जो है वो दिया गया है। अब इसमें इन्होंने ये तर्क दिया है कि चूंकि इस सेशन से यानी सेशन 2023-24 से जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 है वो लागू की गई है और इस नई शिक्षा नीति के तहत यूनिवर्सिटीज़ के अंदर और कॉलेजों के अंदर क्या किया गया है, सेमेस्टर सिस्टम लागू किया गया है। यूजी फर्स्ट ईयर के अंदर सेमेस्टर सिस्टम लागू किया गया है। तो फर्स्ट सेमेस्टर जो है अभी वो कंप्लीट होने जा रहा है और उसकी एग्ज़ाम लगभग लगभग सभी यूनिवर्सिटीज़ के द्वारा एग्ज़ाम का जो शेड्यूल है वो जारी कर दिया गया है जनवरी एंड में, और फरवरी जो है 15-20 फरवरी तक जो इनकी एग्ज़ाम लगभग चलेगी और किन्हीं किन्हीं यूनिवर्सिटी के अंदर पूरा फरवरी भी जो है एग्ज़ाम के अंदर बीत सकता है। उसके पश्चात जो है यूजी फर्स्ट ईयर का सेकंड सेमेस्टर स्टार्ट होगा। तो अगर Vidya sambal के तहत जो राजसेस महाविद्यालयों में अतिथि शिक्षक कार्य कर रहे हैं, अगर उनको 28 फरवरी को हटा दिया जाता है तो उसके पश्चात इन कॉलेजों के अंदर सेकंड सेमेस्टर के विद्यार्थियों को पढ़ाने वाला कोई नहीं रहेगा। तो न केवल अतिथि जो सदस्य लगे हुए हैं, Guest faculty जो लगी हुई है वो बेरोजगार हो जाएगी, अपितु सेकंड सेमेस्टर की बिल्कुल भी पढ़ाई जो है नहीं हो पाएगी, क्योंकि Guest faculty के अलावा राजसेस महाविद्यालयों में अन्य कोई पढ़ाने वाला परमानेंट जो फैकल्टी है वो नहीं है। तो पूरी की पूरी सोसाइटी कॉलेजों की शिक्षण व्यवस्था Vidya sambal Guest faculty के भरोसे चल रही है। इसलिए 28 फरवरी के पश्चात अगर इनको पद से हटा दिया जाता है तो फिर शैक्षणिक व्यवस्था बिल्कुल अस्त व्यस्त हो जाएगी, जो विद्यार्थियों के साथ भारी खिलवाड़ होगा। तो इसी क्रम के अंदर Vidya sambal yojana के तहत राजसेस महाविद्यालयों में जो अतिथि शिक्षक लगे हुए हैं वो अलग-अलग प्रकार से जो है मंत्रियों को ज्ञापन दे रहे हैं, मंत्रियों से मिल रहे हैं, ज्ञापन दे रहे हैं और अपनी जो मांग है उससे अवगत करा रहे हैं। ये आप देख सकते हैं सार्वजनिक निर्माण एवं महिला बाल विकास राज्य मंत्री मंजू बागमर को जो है Vidya sambal सहायक आचार्य ज्ञापन प्रदान कर रहे हैं। इसी प्रकार से आप देख सकते हैं राजस्व एवं उपनिवेशन कैबिनेट मंत्री हेमंत मीणा को जो है Vidya sambal guest faculty के द्वारा ज्ञापन प्रदान किया जा रहा है। ये उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर प्रेमचंद बैरवा, ठीक है, जो उप मुख्यमंत्री भी हैं, उनको भी जो है Vidya sambal guest faculty के द्वारा अपनी मांगों को लेकर के ज्ञापन प्रदान किया जा रहा है। और इसी प्रकार से आप देख सकते हैं टीएडी और गृह राज्य मंत्री बाबूलाल खराड़ी जो हैं उनको भी Vidya sambal guest faculty के द्वारा ज्ञापन प्रदान किया जा रहा है। तो इन सभी मंत्रियों ने ये आश्वासन दिया है कि आपकी जो मांग है उस पर बिल्कुल आपके फेवर में निर्णय लिया जाएगा, विद्यार्थियों की जो पढ़ाई है वो बाधित नहीं होने दी जाएगी, उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ नहीं होने दिया जाएगा और आपका जो कार्य दिवस 28 फरवरी अंतिम है उसको आगे बढ़ा दिया जाएगा। इसी प्रकार का आश्वासन इनके द्वारा दिया गया है। अब ये भविष्य के ऊपर निर्भर है, देखते हैं इस बारे में क्या होता है। क्या 28 फरवरी को एक बार पुनः जो है सोसाइटी कॉलेजों के अंदर कार्यरत Guest faculty को हटा दिया जाएगा या फिर इनका कार्यकाल आगे बढ़ा करके सेकंड सेमेस्टर तक इनको जो है रखा जाएगा। ठीक है, तो ये थी Vidya Sambal Yojana guest faculty से जुड़ी अपडेट। इसी प्रकार की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।